इस्लामिक प्रचारक ZAKIR नाइक की मुश्किलें खत्म होती नजर नहीं आ रही है। केंद्र सरकार ने आतंकवादी निरोधक कानून के तहत ज़ाकिर के NGO को पांच साल के लिए प्रतिबंधित करने का फैसला किया है। दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई केंद्रीय बैठक में ज़ाकिर नाइक के NGO इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन पर पांच साल के लिए प्रतिबंध लगाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है। गृह मंत्रालय की ओर से जल्द ही इस बाबत एक अधिसूचना जारी कर दी जाएगी। अधिकारियों की माने तो गृह मंत्रालय की छानबीन में यह पता चला है कि ज़ाकिर की NGO के पीस टीवी के साथ रिश्ते हैं, जिस पर आतंकवाद फैलाने का आरोप है। पीस टीवी एक अंतर्राष्ट्रीय इस्लामिक चैनल है। इसके साथ ही नाइक ने आपत्तिजनक कार्यक्रम बनाने के लिए आईआरएफ के विदेशी चंदे पीस टीवी को दिए थे। भारत में तैयार किए गए इन ज्यादातर कार्यक्रमों में नाइक के कथित नफरत भरे उपदेश थे, जिसमें पीस टीवी के जरिए सभी मुसलमानों से आतंकवादी बनने की अपील की गई थी। हालांकि सरकार ज़ाकिर के NGO की विदेशी फंडिंग पर पहले ही रोक लगा चुकी है। बहरहाल ज़ाकिर नाइक इस वक्त मलेशिया में हैं और सरकार NGO के जरिए ज़ाकिर पर शिकंजा कसने में जुटी हुई है। देखते रहिए DB Live.